आसमान से zelensky के लिए आज बेहद बुरी खबर आई। यूक्रेन के दो ट्रेनर जेट टकरा गए और इस हादसे में यूक्रेन के 3 पायलटों की मौत हो गई। zelensky दुखी हैं क्योंकि यही वो पायलट थे जो कल अमेरिका वाले जेट फाइटर F-16 की कमान संभालते।
जोश के झूले पर सवार वोलोदिमीर zelensky को बहुत जोर का आसमानी झटका लगा है। ड्रोन से रूस पर सैकड़ों हमले कर क्रेमलिन टू क्राइमिया को दहलाते दहलाते zelensky के 3 पायलट खुद ही दुर्घटना के शिकार हो गए। इसे ग्राफिक्स के जरिए समझने की कोशिश करते हैं। इसके बाद प्लेनों के टकराने के कारणों की डिटेल रिपोर्ट आपको दिखाएंगे। यूक्रेन का पश्चिमी इलाका, 2 L-39 लड़ाकू प्रशिक्षण विमान, दोनों विमानों को ट्रेनी पायलट उड़ा रहे थे, लेकिन देखते ही देखते दोनों प्लेन हवा में ही एक दूसरे से टकरा जाते हैं। फिर जबरदस्त धमाके की आवाज के साथ दोनों प्लेन जमीन पर आ गिरते हैं। पूरे यूक्रेन में खलबली मच गई है। यूक्रेन के एयरफोर्स के हाथ पांव फूल गए कि आखिरकार दो प्लेनों की टक्कर हुई कैसे। फिलहाल इसका जवाब किसी के पास नहीं है, बस संवेदना के शब्द हैं जिसे zelensky ने मारे गए पायलटों के परिवार को कहे। आप भी सुनिए।
Вчора у небі над Житомирщиною сталася катастрофа, троє льотчиків загинули. Серед них Андрій Пільщиков, позивний Джус, український офіцер, один з тих, хто дуже допомагав нашій державі. Дуже. Мої співчуття рідним та близьким, усім, хто знав хлопців. Триває розслідування того, що сталося. Деталі говорити зарано, звичайно, будуть з'ясовані всі обставини. Звичайно, Україна ніколи не забуде кожного, хто захищав вільне небо України.
अब आते हैं उन सवालों पर जिसका जवाब nato की एयरफोर्स भी ढूंढ रही है। यह दुर्घटना उस वक्त हुई है जब कहा जा रहा है कि आज अगर यूक्रेन के पास ट्रेंड पायलट होते तो F-16 की डिलीवरी अब तक हो गई होती। लेकिन उसके पहले प्लेनों की टक्कर पर 4 बड़े सवाल। हवा में क्यों हुई यूक्रेन के 2 जेट फाइटर की टक्कर? क्या पायलटों की गलती से यूक्रेन ने खो दिए लड़ाकू विमान? L-39 trainee विमानों में हो गई थी तकनीकी दिक्कत या रूस के एयरफोर्स ने की थी साजिश?
इन चारों सवालों का जवाब एक एक कर डिटेल में दिखाएंगे, लेकिन उसके पहले यूक्रेन के एयरफोर्स की वो ताकत जिसे लेकर zelensky आजकल बड़े आश्वस्त दिख रहे हैं, मॉस्को पर हमले कर रहे हैं। क्या हुआ था हवा में उस वक्त जब दो विमान टकराए? साजिश या सिर्फ दुर्घटना या पायलटों में प्रशिक्षण की कमी? तलाशेंगे हर एक जवाब, लेकिन उसके पहले यूक्रेन की छोटी सी किंतु शक्तिशाली जेट फाइटर्स की ताकत देख लीजिए। 22 फरवरी 2022 को युद्ध की शुरुआत के वक्त यूक्रेन 70 लड़ाकू विमानों के साथ मैदान में उतरा। यूक्रेन के इन लड़ाकू विमानों में सोवियत काल का मिग-39 और Su-27 शामिल हैं। युद्ध के दौरान ही यूक्रेन को पोलैंड और स्लोवाकिया से 2 दर्जन के करीब मिग-39 हासिल हुए थे, लेकिन 1.5 साल के युद्ध में वो वक्त कभी नहीं आया कि यूक्रेन के लड़ाकू विमान कुछ बड़ा कर सकें, क्योंकि रूस के सामने 70 एयरक्राफ्ट्स का बेड़ा होने के बावजूद यूक्रेन एयरफोर्स की ताकत में रूस के सामने कहीं नहीं टिकता। यही वजह रही कि युद्ध में यूक्रेन ने अपने 2/3 लड़ाकू विमानों को खो दिया। मतलब यूक्रेन के पास कई लड़ाकू विमान हैं, लेकिन ज्यादातर सोवियत काल के बने हुए हैं। यूक्रेन को घातक रूसी मिसाइल और ड्रोन हमलों से बचाने में मदद करने के लिए आधुनिक लड़ाकू विमानों की जरूरत है। इसलिए यूक्रेन लंबे समय से F-16 की मांग कर रहा है, जिसकी अपडेट रिपोर्ट आपको दिखाएंगे। युद्ध के शुरुआती दौर से लेकर अब तक पिक्चर बिल्कुल क्लियर है कि यूक्रेन को हवा में तबाह करने के लिए रूस के पास इतने विमान हैं कि यूक्रेन की पूरी एयरफोर्स को हवा में ही तबाह कर सकता है। लेकिन इसकी डिटेल आगे। अभी हवा में दो लड़ाकू विमानों के तबाह होने के कारणों की तलाश जरूरी है। यूक्रेन ने ऐलान किया है कि उड़ान में तैयारी नियमों का उल्लंघन किया गया था या नहीं, इसकी आपराधिक जांच शुरू कर दी गई है।
F-16 के यूक्रेन पहुंचने में जो सबसे बड़ी रुकावट है वो राजनीतिक, सामरिक या कूटनीतिक नहीं है, बल्कि काबिल पायलटों की कमी है, उनकी कमजोर अंग्रेजी है, क्योंकि अभी तक यूक्रेन सोवियत दौर के विमान इस्तेमाल करता आया है और F-16 एक अमेरिकी फाइटर जेट है।
यूक्रेन के पास दक्ष पायलटों की सख्त कमी है, यह बात किसी से छुपी नहीं है। और F-16 जब यूक्रेन आएंगे तो उन्हें यूक्रेन के पायलट कैसे हैंडल कर पाएंगे, यह बहुत बड़ा सवाल है, जिसका A to Z जवाब आपको उस पायलट की मौत के पहले का वो बयान भी दिखाएंगे जिसमें वो कह रहा है कि यूक्रेन को F-16 जैसा फाइटर जेट मिलते ही सारी कहानी बदल जाएगी। लेकिन इस वक्त 3 पायलटों की मौत का जोरदार झटका झेल रहे zelensky के लिए सुकून वाली खबर।
Ukraine में रूस के एक पायलट ने सरेंडर किया है। इस पायलट ने अपना M18 helicopter भी यूक्रेन की सेना के हवाले कर दिया है। यूक्रेन के स्पेशल फोर्स ने एक ऑपरेशन में M18 helicopter को नीचे उतरने पर मजबूर किया और उस पर कब्जा कर लिया। रूस ने भी महायुद्ध में अपनी वायु शक्ति को कमजोर किया है क्योंकि नुकसान बहुत हुआ है। वो चाहे विमान हो, मिसाइल हो या टैंक हो, लेकिन अभी तो उस विमान की कहानी यूक्रेन में प्लेन क्रैश में जिस पायलट की मौत हुई उसकी जुबानी।
F-16 is the best solution exactly right here, right now.
Andrei जैसे यूक्रेन के पायलटों के सामने जितनी बड़ी समस्या एयरक्राफ्ट्स की कमी नहीं, उससे बड़ी समस्या है प्लेन को चलाने की। ये पायलट विमान उड़ाने में, वो भी लड़ाकू विमान, बहुत ज्यादा ट्रेंड नहीं है। यही कारण है कि मई की शुरुआत में अमेरिका के राष्ट्रपति जो biden ने F-16 देने को कहा, लेकिन अगस्त निकला जा रहा है और अभी ऐलान ही हो रहे हैं कि नीदरलैंड से, डेनमार्क से, नॉर्वे से 61 F-16 विमान यूक्रेन को मिलने जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले इसे उड़ाने के लिए यूक्रेन के पायलटों को ट्रेनिंग दी जा रही है। ट्रेनिंग का आलम क्या है, उसकी डिटेल रिपोर्ट देखिए। 11 देशों का गठबंधन यूक्रेनी पायलट्स को F-16 उड़ाने की ट्रेनिंग देगा, लेकिन परेशानी यह है कि यूक्रेन के 32 में से सिर्फ 8 पायलट ही थोड़ी बहुत अंग्रेजी बोलने और समझने के काबिल हैं। ऐसे में अमेरिका में बने F-16 लड़ाकू विमान पर ट्रेनिंग के पहले चरण में भाग लेने के लिए इन 8 पायलटों का चयन किया गया है, जबकि 20 पायलट थोड़ी बहुत अंग्रेजी बोल पा रहे हैं। इसी महीने में ट्रेनिंग यूक्रेन के पायलटों की शुरू हो रही है।